नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है Technical Exam यूट्यूब चैनल में। तो ए देखो यहाँ पे तकनीकी सहायक यानी सहायक अभियंता के समकक्ष तकनीकी सहायक केंद्रीय अभियंता, तो तो एई की वैकेंसीज आपका और जेई की वैकेंसीज का Notification out हो चुका है। और ये मनरेगा झारखंड की वैकेंसीज है, बट UPPSC वाले कहाँ हैं भैया, आरपीएससी वाले कहाँ हैं, बीपीएससी वाले कहाँ हैं, कितनी वैकेंसीज है, Notification का डेट का देख सकते हो। Notification की डेट की बात किया जाए उन्नीस दस दो हज़ार तेईस को ये है नोटिस आउट हुआ, कार्यालय जिला ग्रामीण विकास अधिकारी रांची। तो ठीक है, तो ये इनका नोटिस जारी हुआ है। जो पीडीएफ, मैं अपना पीडीएफ ये टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप में, जिसका टेलीग्राम ग्रुप चैनल नेम है technical under score exam one, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। एक लाइक कर देना और एक शेयर कर देना और एक कमेंट कर देना और सब्सक्राइब कर देना बस। अब चलिए वैकेंसीज के बारे में बात की। पहले तो बड़े प्रखंड कार्य कार्यक्रम पद अधिकारी जिसमें तीन पद है, तकनीकी सहायक अभियंता के समकक्ष टोटल नंबर वैकेंसीज थ्री है, ठीक है, थ्री वैकेंसीज है। वही बात किया तकनीकी सहायक कनी अभियंता में दस वैकेंसीज है, लेखक सहायिका में दो वैकेंसीज है, कंप्यूटर सहायिका में आपका नौ वैकेंसीज है, ग्राम रोजगार सेवक में बासठ वैकेंसीज है टोटल। क्योंकि ये बासठ वैकेंसीज है कहाँ पे, आपके झारखंड रांची में, ठीक है। अब ये देखिए आपका अनिवार्य क्या है, आपको जैसे प्रखंड कार्यक्रम पद अधिकारी का अपेक्षित अनिवार्यता योग्यता आपको सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्था से किसी सक्रिय प्रतिष्ठा पचपन परसेंट, अतिरिक्त योग्यता सरकारी पीएचडी, ठीक है। तकनीकी सहायक आपका जो आपके सहायक है सहायक अभियंता के लिए, जिसकी आपका आपको क्या चाहिए शैक्षिक अनिवार्य सरकारी प्राप्त पर सिविल सहायक से बीए या बीटेक अनिवार्य योग्यता होगी। तो बीए बीटेक होना ज़रूरी है, जिसके लिए सरकारी मान्यता प्रसाद से सिविल में एमटेक तथा पीएचडी भी कार्यरत कंप्यूटर साइंस में, तो कंप्यूटर साइंस वाले कंप्यूटर साइंस। कनिष्ठ सहायक अभियंता की बात किया जाए तो आपकी क्या है, कनिष्ठ अभियंता यानी junior engineer जिसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं, junior engineer, ठीक है, जिसे सरकारी मान्यता प्राप्त स्थान सिविल में सहायक डिप्लोमा होना चाहिए। और अतिरिक्त योग्यता में आपको सहायक मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय स्थान से सिविल सहायक में बीई बीटेक भी किए होते हैं, यानी बीटेक डिप्लोमा सब अलाउड है भैया, देख सकते हो। बाकी आपके बीएससी बीए कंप्यूटर ये सारी चीज़ें हैं, लेखक के लिए ये है। बाकी आप ये देख सकते हो कंप्यूटर में आपको क्या है, B S B S C computer commerce या बीएससी में हो या कंप्यूटर बीएससी या बीएससी तथा बीएससी कंप्यूटर में पर्याप्त पाँच घटाते हुए बीएससी ये सारी चीज़ें हैं। तो आपको आपको ये है भी होना चाहिए, पीएचडी हो तो इससे भी आप कर सकोगे, ठीक है। गारा गार गा, ग्राम रोजगार पद की अपेक्षा आपकी जो है किसी ट्रेड में आईटीआई वाला ये अलग ट्रेड है, ठीक है। तो ये एज की बात किया जाए पैंतीस वर्ष, सैंतीस, अड़तीस, चालीस दिव्य बंजारों के लिए ये राष्ट्रीय आपको भारतीय होना चाहिए। प्रखंड प-, कार्य अधिकारी का जो सैलरी है देख सकते हो, मान्य दे-, मानदेय है तेईस हज़ार एक सौ चालीस। फिर तकनीकी सहायक, सहायक अभियंता समकक्ष बाईस हज़ार। फिर तकनीकी सहायक कनिष्ठा का उन्नीस हज़ार। बाकी ये परमानेंट नहीं है भैया, ये मैं बता देता हूँ, ये आपका मानदेय है। मानदेय मतलब आपका वो पूरा फुल फुल्ली फ्लेजेड नहीं होता है, ये आपका एक टेम्परेरी बेस पे रखा जा रहा है, ठीक है। तो सैलरी ठीक, आवेदन कैसे जमा करें, आवेदन करने की जय इक्कीस दस से दो हज़ार तेईस से लेकर तेरह ग्यारह दो हज़ार तेईस तक पाँच बजे तक वेबसाइट में ये apply, apply R D T dot Jharkhand dot government dot in पे जाइए, इसको अप्लाई कर सकते हो और किसी भी स्टेट से बिलोंग करते यू कैन अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो आपको सै-, सैलरी भी अच्छी खासी है और आ, आपको सिलेक्शन भी डायरेक्ट ही होगा भैया। तो शर्तें हैं, सारी चीज़ें संविदा प्राप्त होगी, नवीकरण किया जा सकेगा बाद में, मे भी बढ़ा जाए, एक्सटेंड होता रहेगा, जब तक गवर्नमेंट रहेगी तब तक तो होता ही रहेगा, नए गवर्नमेंट आएगी तभी कुछ होगा। अभी तक कोई एक स्कोर का निर्धारण जो होगा, आपका सिलेक्शन जो होगा वो कैसे होगा, आपका इंटरमीडिएट स्नातक और स्नातक योग्यता के कुल औसत प्रतिशत आधार पर किया जाएगा। उपरोक्त सभी पदों में शैक्षिक योग्यता जो सरकारी प्राप्त होती मान्य होगी, ठीक है। तो सरकारी प-, उन्नति मान्य होगी, ठीक है। तो इस पीडीएफ को आपको चाहिए तो मेरा technical exam YouTube channel, technical आपका क्या है वो है पीडीएफ, वहाँ पे मैं डाल दूँगा, ठीक है। टेक्निकल ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप, ठीक है। तो वहाँ से जाइए, आप लोग कर सकते हो। बाकी ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस पीएचडी दिया जाएगा, ओके, पाँच परसेंट आप पीएचडी तो दिया जाएगा। थैंक यू एंड अब देखो भाई, हर जगह तो वैकेंसीज आएगा ही जाएगा। UPPSC AE में कोई अभी अपडेट नहीं है। एक अपडेट था कि आपका पैटर्न का, तो मैंने पैटर्न का बता दिया, बट कभी-कभी आता है कि अप्रैल में एग्ज़ाम होगा, मई में एग्ज़ाम है, ये तो गलत है। देखो यार, टोटली गवर्नमेंट योगी जी गलत कर रहे हैं यार। हर साल आपको एई की वैकेंसी निकालनी, एसएससी जेई के पास इतनी वैकेंसी कैसे आ जाती है भैया? भाई आरबीआई के पास कैसे वैकेंसी आती है, एसएससी के पास इतनी वैकेंसी कैसे आ जाती है? ऐसा नहीं कि यूपी में लोग रिटायर नहीं होते, इंजीनियर्स होते होंगे ना, आप लोग कमेंट करो, यूपी में होते होंगे ना इंजीनियर, पीडब्ल्यूडी में रिटायर नहीं होते हैं, इरिगेशन में रिटायर नहीं होते हैं भाई, रिटायर होते हैं, होते हैं, तब क्यों वैकेंसी नहीं निकालते हो? हर साल तो कुछ ना कुछ वैकेंसी, सौ वैकेंसी, दो सौ वैकेंसी, चार सौ वैकेंसी निकालना चाहिए ना। इतना छोटा सा बच्चा नहीं है ना, बड़ा सा है ये इंजीनियर। यही हाल आपका राजस्थान में है। राजस्थान इसलिए डेवलप नहीं होती है स्टेट भैया, आपका वाटर नहीं डेवलप होगा, रोड नहीं डेवलप होंगे, क्योंकि आप इंजीनियर को रखते नहीं हो ना इतना प्रॉपर।
रखते भी हो तो कुछ चीज़ें प्राइवेट होती हैं जो उनको कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं नहीं है। भाई प्लीज़ यूपी गवर्नमेंट, हाथ जोड़ के कर रहा हूँ कि आपको यूपी में वैकेंसी निकालो, पाँच सौ से छः सौ निकालो, भर भरो वैकेंसी। ये इलेक्शन का खेला खेला बंद करो। अगर आपको स्टेट चलाना है तो आपको इलेक्शन के लिए आपको अच्छा काम करना है तो भाई हर साल इंजीनियर की वैकेंसी निकालो प्रॉपर। एक साल में जैसे ईएससी इंजीनियरिंग सर्विस का एग्ज़ाम होता है उस तरह से प्रॉपर कराओ, एक साल में सारा रिजल्ट दो और ज्वाइनिंग करा दो। आप लोग मेरे बात से सहमत हो स्टूडेंट तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मेरा मानना ये है। बाकी आप लोग को वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you and bye bye. और टेलीग्राम ग्रुप पे सारा चीज़ अपडेट मिल जाएगा।